अले मुद्दीन से कादरी यूटूब चैनल के माध्यम से आप लोहों को कुछ important point बताने चलाओं आज का मारा important point है my dear friends economic importance of insects economic importance of insects my dear friends धेल सारे insects ऐसे हैं जिनका economic importance हमारे लिए बहुती आवश्यक है आर्थिक महतुका हमारे लिए बहुती आवश्यक है इसलिए मैंने कहा किनका economic importance और थिक महत्तो economic importance economic importance को अगर ध्यान में रखा जाए तो हमारी समझ में यह आता है कि हमारे आसपास इलाग around us how many types of insects are useful and how many types of insects are not useful my dear friends, just as like we have given to just few examples of useful insects just as like honeybee also have no honeybee second, silkworm honeybee genus apis apis syndicus अपने हाग पाए जाती है मुद में खी उसका नाम है apis syndicus silkworm bombayak smog morai or bombayak smori lachinsets lachinsets trichordia lakka trichordia lakka and another cogneal bug cogneal bug dactylopias cocus dactylopias cocus मैं इतना आपको बताताना चाहता हूँ इसमें जो आपने देखा की honeybee इससे हमको honey प्राप्त होती है silkworm इससे हमें silk प्राप्त होता है silk जिसके कपड़े बगर बनाय जाते है इसके विशे में क्लास 9 ने आपने पढ़ा black insects इसके विशे में आप जाने एक black insects black insects इससे हमें लाप लाप कीट जिससे लाप प्राप्त होता जिसीद करने के काम में आता है cogneal bug यह एक ऐसा कीट है my dear friend जिसकी सहायता से इसी कीट की सहायता से हम color provide करते हैं color में my dear friend जिस बात का ध्यान रखिएगा कि ऐसे color है जैसे आपको बता दें आलता जो होता जो red color का nail nail polish जिसको बोलते है nail polish nail polish यह जो है इसी कीट से निकाला गया cogneal bug से और nail polish के allow my dear friends और भी color इसके निकाले जाते हैं जिस तरह से आपने देखा कि nail polish निरता है आपको कुछ ऐसे color भी निकाले जाते हैं जिससे महावारा समझते हैं जो जो है उत्सों के समय या पूजापाण के समय इस त्रिया जो है या पूरूस भी अपने परेरों में और जो है हाथों में इसको लगाते हैं सुभमान करके तो वो जो color होता है वो color भी इसी से मिलता है cogneal box से अर्था डक्टाइलो पियस cocus इससे मिलता है तो आईए देखते हैं हमें केक करके और इसमें जितने कीट हैं सारे कीटों का importance है जैसा कि मैंने बता दिया आपको कि इससे हमको honey bee honey bee से honey मिलेगी और wax मिलेगा bomb wax मोराई जिसको silicone बोला गया इससे हमको cocoon मिलता है और cocoon से हम silk को form करते हैं silk को निकाल लेते हैं silk जिससे कपड़े बनाए जाते हैं तीसरा होता है life insects इससे हमको lock मिलता है जिसकी सायता से हम आसानी पुरुवक seal करने का काम करते है और जाता है एक अप्रियल बग जिससे हमने रताया कि color है nail pearlis और ये महावर देने वाले color ऐसे मिलते हैं तो ये हमारे लिए useful insects हैं जैसे ये useful insects हैं my dear friend ठीक इसी प्रकार से हमारे लिए कुछ harmful insects भी आए harmful insects को अगर हम ध्यान में रखें तो इनको जैसे harmful में आजएगी आप देखीजिएगा grasshopper में देखी ये harmful insect है ये simply हमारे याँ जो बॉरली है जव और बज़डा बज़डा जिसको बूखते हैं इनकी पत्तियों को असानी तुक खाले जाते हैं जब इनकी पत्तियों को खाले जाएंगे पहुधे का धिकास और उत दो जाएगा ठीक, इसी प्लकार से धल सारे कीटे जसे हैं आपने देखा ग्यहों को आप रंख देते हैं तो उसमें घुन लग जाता है जो घुन लग जाता है यह एक प्रकार का कीट जो गयों को नुक्सान पहुंचाता है तो इस तरह से पेड़ों में आपने देखा हानकार कीट लग जाते हैं तो बड़े-बड़े पेड़ जो सूख जाते हैं तो कीटों की यह दो वेराइटीज होती हैं यह तो यूजफुल होते हैं उसरे हर्फुल होते हैं तो आज हम आपको बता रहे हैं जो यूजफुल इंसेक्ट हैं और किस तरह से हमारे लिए लग धायक हैं यूजफूल इंसेक्ट में वाहिए देखते हैं इसके पहले मैंने क्लास नाइन्थ बेस का जो है डिसकस करके अपने यूटूब चैनल पर अप्लोट किया है अब आई आज क्लास 11 और 12 बेस का मैं आपको टापिंग बताने चलना हो और हमारा अर्मान होगा इकोनामिक इंपोइटन्स और इंसेक्ट कि इंसेक्ट के अधार कीटारूओं के जो कीट हैं कीटों के आर्थिक मार तो क्या क्या है इकोनामिक इंपोइटन्स क्या क्या है अधार आज हम लावडायक कीटों के विशे में स्टडी करेंगे दूगे को के हानग क来ए नुकसान पहुंचा रहा हैंं, तो इस खाल आ रही हैं बुदात फली शेदर कीट अपने नाम सुना होगा जब फल तैयार हो जाता तो उसमें होल करके उस फल को खाले जाते हैं यह हरफुल इंसेक्ट हैं जो फार्मर के लिए बहुत ही नुक्सान दायक क्रिया करते हैं तो माई दिया फ्रेंड मैं आपको यहां पर आगे आपको बतारी से लाँ वहानी दी मिन्स एपिस इंडिकस एपिस इंडिकस ध्यान रहे यह एक लाबदायक कीट है वजबख्षी इंसेक्ट में आता है फिर भी यह लाबदायक है तो इसमें यह लाबदायक क्यों है मैं इसक तो ०ेनफ चाहता हूं को सम्झा ना चाहता हूं कि लावधाय क्यों है तो इसको अगर आप उतार लिए हो तो फिरे मागे बढ़ते हैं एक डेकर हैं हमारा अटार पही क्यों है इसमें लावधाय जो के and हैं हनी भी इसके विसे में मैं आपको बताना चाहता हूँ हनी भी पाले तो आप सबसे पाले यह समझ लीजिए कि इनका प्रोटेक्शन इतने हाई क्वाल्टी का प्रोटेक्शन होता है और और वर्ड में किसी कंट्री ने ऐसा प्रोटेक्शन अपने प्रोटेक्शन इतना प्रोटेक्शन इतना प्रोटेक्शन है प्रोटेक्शन के लिए देते हैं तो यह 20,000 अंडे अगर दे रही है आप सोच सकते हैं कि एक साल में कितने अंडे देती होगी जितने इससे अंडे लिकलेंगे उसी के साथ अंडों के बेस पर यह जो है इनके जन में लेते हैं इंसे चोटे जो है इंसे आप्स इसलिए इसको हम जो है लाफ दायक कीट की स्रेडी में रखते हैं दुसरा यह होता है कि अगर यह नेचुरल है तो सो फार सो गुड अगर नेचुरल नहीं है तो आइटिपिसियल बेस पर यह निका पालन कर सकते हैं आज ग्रवर्मेंट हमारी जो है किसानों को इसका मदवक्खी पालन का पूरी तरह से उनको मदवक्खी पालन करने के लिए प्रेवित कर रही है जिससे वे आसानी पूर्वक अपना जिवनियापन कर सके तो मैं आपको थोड़ा सा इंपॉर्टन पॉइंट बताना चाहता ह कि प्रतिवर्ष लाखो टन प्रतिवर्ष जो है वो लाखो टन साहत प्राप्त किया जाता है माई डियर फ्रेंड जिसमें एक आज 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 करने को एक किलोग्राम वंली वन केजी फार्मिन केजी वंली वन केजी एक किलोग्राम साहत को प्राप्त करने के लिए एक मख्षी को दस लाख बार कितना का मैंने दस लाख बार एक मक्खी को दस लाख बार चक्कर लगाना पड़ता है अगर एक मक्खी एक किलोग्राम मद को सिल्व बनाने के लिए दस लाख बार चक्कर लगाएगी अब ये चक्कर लगाने के सिती उसकी डिस्टेंस के उपर डिपेंड करती है ध्यान रहे उसकी डिस्टेंस के उपर डिपेंड करती है अगर डिस्टेंस दूर है तो ये चक्करों की संख्या कम हो जाएगी और distance दिएक है तो चकरों की संख्या बढ़ जाएगी और ज्यादा तर यह अपना चकर लगाती है उन समय जिसमें व्लॉरिंग होती है Plants में व्लॉरिंग ज्यादा होती है उसमें इनके insects काफी ज़्यादा में work करते हैं तो इसमें आपने देखा कि जो मैंने बताया है आपने प्लांट्स को देखा इसमें जो है इंसेक्स ग्लैंट्स हैं मकरंद ग्रंथियां जब यह जाते हैं वहां से यह मकरंद को चूशते हैं सक करते हैं और अपनी ग्लैंट्स में फिक्स कर लेते हैं और लिया करके हनी कोम मे दिर ता है, there are three types of insects, first, पाला में बता रहा हूं, पाले बिगों घोते हैं, दूसरे को घोते हैं, ड्रॉं होते हैं, लॉर्कर हो गया जोते हैं, दूसरे को घोते हैं, वोछे में हैं, यह चुछे मिंग घोते हैं, तो आएंब देखते हैं, इनके डिफुरेंट पार्ट में डिवाइड किया गया है तो सहित राजय अमेर क्या 25 करोर पॉंड 25 करोर पॉंड इतना सहथ प्रतिवर्ष जो है यह पायवहाँ पर उत्पन होता है इतना सहथ 25 करोर पॉंड सहथ प्रतिवर्ष वहाँ उत्पन होता है अब इस सहथ को आईटिवर्ष बेस पर उत्पन कराते हैं नेचुरियल बेस पर नेचुरियल बेस का मतलब यह होगे एक मदवक्या स्वाइन जाका करें कहीं ने कहीं अपना छत्ता लगा लेती हैं और वहां पर यह वर्क करती हैं तो बाड़िया फ्रेंड तो यहां पर जा लेना बहुत ही आवस्यक हो जाता है कि किस प्रकार से मदवक्या अपना वर्क क क्या है एक समाजी कीट समाजी कीट उसे कहा जाता है समाज को लाव मिले समाज को जिससे लाव मिले उसी कीट को समाजी कीट की संग्या देते हैं तो इसमें मक्षी में आपने देखा है एक को रानी मक्षी कहा गया क्वीन कहा गया दूसरे को ड्राउन कहा गया दर्मक्षी कहा गया और तीसरे को स्वनिक कहा गया वर्कर कहा गया ध्यान दीजिएगा बाइडियो फ्रेंड रानी मक्षी की विसर में बता रहा था क्वीन की लंबाई जो होती है 15 से 20 सेंटी मीटर लंबी होती है और ये लगबाग सामान में मक्खियों की तुला में तीन गुना ज्यादा बरी होती है सामान में मक्खियां जो और भी मक्खियां पाई जा रही है इन मक्खियों की तुला में इसकी लंबाई जो होती है तीन गुना ज्यादा होती है माइडियो फ्रेंड्स अगर इसकी लंबाई तीन गुना ज्यादा होती है तो और इनका जीवनकाल जो होता है वो पांच वर्ष का होता है थ्यान दिजिएगा कि ये एक बार में 2000 अंडे एक बार में 2000 अंडे देती है और अपने पूरे जीवन काल में 15 लाइक्स 15 लाथ अंडे देती हैं अपने पूरे जीवन काल में पूरे जीवन काल में एक बार में 2000 एक से अब 10 से 20,000 अब ये कंपेर करेंगे लास्ट में चल करके हम कि एक से कितना हुआ और 10 से कितना हुआ इस इन दोनों का रेशियो क्या निकलता है तो इन दोनों का रेशियो हम कंपेर करेंगे लास्ट में चल करके पहले आप देखीते रहिए वरकर यहां पर मैंने क्वीन के विसें बताया तो क्वीन इतने अंडे मतलब एक बार में 2000 अंडे दे रही है प्रती दिन प्रती दिन 2000 अंडे अथार एक दिन में कम से कम उससे कितने इंसेक्स तयार हो सकते हैं कितनी मतलब किया तयार हो सकती हैं मिनिममम 2000 एक दिन में मिनिममम 2000 एक दिन और इसी तरह से 365 डेर में मुझिपलाई कर दीजिए आइसे रगला अगर यह 5 एर तक अंडे देती रही तो ऐसे ही लगबर उभाइट T2 तो 15 लाइक्स जो है ये अंडे देती है और इतने अंडों से ये काफ 뭉उagen और कई कोंग तयार हो जाते हैं तो इतने कोंग कोंग को इतने मक्खियों से लगबर 10 कोंग तयार होते हैं इसलिए मैंने पहले ही बताया आपको कि अगर ये 10 कौम तयार हो गए तो minimum जाकर कि minimum quantity में बता रहा है 10 कौम तयार हो गए और 10 कौम तयार हुआ तो एक मक्खी अगर 2000 अंड दे रही है तो 10 मक्खियां होई तो 10 queens होई तो 10 queens कितना देंगी 20,000 20,000 per day होगा इनका 10 queens का और single queens का 2,000 तो single queens को अगर लेकर के हम आगे बाते हैं तो ये आसानी पूरों के HD कर लेते हैं और देख लेते हैं कि इससे ज़्यादा से ज़्यादा हनी हमको मिल रही है और ये देखिएगा इस queen के पास suppose भाइक यहाँ पर ये queen है ये comb है इस comb में इस तरह से ड़े का प्रोटेक्शन है ये ब्रांचेव है और branch income यहाँ पर इस तरह से १कॉञ़ा हूँ इस तरह सी ये comb लडा हुआ है branches में इस थी कॉण़ लगा हुए ब्रांचेव है इस पर ये comb है यहाँ पर ये comb इसा तो यहां पर यह गार्ड कुछ बख्यां होती है जो गार्ड करती है रख्षक करती गार्ड तो जब कोई मख्य इसी कौम्ब की ध्यान रहे इसी कौम्ब की कोई मख्य अगर बूसरे कौम्ब की कोई मख्य आ जाती है आप सुचते होगे एक कौम्ब में लगभग 25-35-35 जार तक मख्यां देखी गई मैक्सिनम 50,000 तक की मख्यां देखी गई और ये 5,000 के बब जाते है तभी ये डिविजन इनका स्टार्ट हो जाता है तो यहां पर ये क्वीन जो अंडे दे रही है 2,000 पर दे के रिशियो से उसमें 100 आशे अंडे होते हैं जोकी ड्रॉंस होते हैं ड्रॉंस पर जाता है नर को ध्यान रहे नर का काम ही सिर्फ और सिर्फ होता है कि यह क्वीन को फाइटाइल करना और क्वीन अपने लाइफ में सिर्फ एक बार एक बार अगर यह फाइटाइल हो गई इतने सारे एक्स को स्टोर कर लेती है कि दुबारा इसको और सकता फाइटिलाजिशन की नहीं होती है इसके बीच जितने भी ड्रॉंस आते जाएंगे पैदा होते जाएंगे हर कोम में उतने ड्रॉंस को यह जो वरकर्स क्या करती है कि अर्थाथ इनको छत्य में उनका कोई काम नाहीं में ड्रॉंस को-छे प्रभाय को यह होती हैं और जाए उसको यह ऑसा पूट जो साही जेल के नाम से जाना गया उसको ये पूरी तरह से एक खाती है और ये लाया जाते है व्रकर के द्रा़ा और उसी को ड्राएं भी खाता है तो ड्राएं घ्रस भरकर है के व्रकर कर देने पर दो भीकने मर जाए अगर दूब के कार स्वेंग मर जा रहा है च्छत्ते से बाहर होगे इसको भोज़न नहीं मिल पारा क्योंकि नोसली यह फॉटी लागे संहीं सिर्फ इनका एक वरका यह निशेचित करने के बाहर इनका और कोई वर्क नहीं होता ना तो यह च्छत्ते से बाहर जाते हैं ना त काम करने वाली मक्हियां जो होती है जिनके पास डब को होता है इसपाइम होते हैं और यह पूरे कोंप का प्रोटेक्शन करती हैं पूरे छट्य की स्रुच्छा करती है तो मैंडियो फ्रेंड्स यहां पर आपने देखा एक छट्ते में मैक्सिमम साथ हजार तक मक्हियां देखी गई है एक छक्ते में maximum 60,000 तक की मक्हियां देखी गई है और नर मक्हियां जो होती है 7 से 15 मिली मीटर लंबी होती है 7 से लेकर के 15 मिली मीटर तक लंबी होती है और क्वीन की लंबाई मैंने बताया भी आपको 15 से लेकर के 20 मिली मीटर थक लंबी होती है क्वीन सबसे ज़्यादा लंबी होती है और यहाँ पर लंबाई की विष्टी को ध्यान में रखा जाए और अंडे के विष्टी मैंने बताया कि पाड़े अंडों की संखिया 2000 होती है और यह एक साल में जो है टोटल अंडों की संखिया 15 लाख के लगवाग अंडों अंडे देती है अपने पूरे जीवन काल में अर्थाथ 5 साल की यवादि में तो इस तरह से आपने देखा कि अंडे इससे बराबर निलते रहते हैं जो अंडे निलते रहेंगे तो इससे नए-ने इंसेक बनते रहेंगे और यहाँ पर वर्कर के विष्टा आए देखते हैं इनके वर्कर करने की विष्टा होती है कभी ठकते नहीं है और इनी बेसे के सबसे एक्टिव होता है उसको यहां गौड के लिए पोड़े जहाँ पर क्वीन है अगर यहां पर क्वीन है जहां से देखिएगा अगर यहां पर क्वीन भी है इसकार से क्वीन है कि यहां पर इसकार से क्वीन है क्वीन है इसकार से जिसकी गाड़ ज्यादा है इसके इधाती गाड रहेंगे और uda़ती गाड रहेंगे दो साइड में गाड रहते हैं यह गाड का काम होता है कि जब कोई मक्षी नेक्टर को लेकर कहती है अन्य वक्ष जो गार मक्षों होती है पुरी दरस इसको चेक करती है किया queen को खिलाने लायक है अथवा नहीं अगर खिलाने लायक है तो इसके पाफ भेज जाएगा और नहीं खिलाने लायक है तो नहीं भेजा जाएगा ध्यान रहे अगर ये worker कहीं ऐसे जगह से nectar को लेकर क्या रहे जो pointless है जहरीला है इसलिए आप लोगों ने देखा होगा जहाँ पर नीचे देखेंगे जब तो आपको धेर सारी मर्योई मक्हियां दिखाई देखेंगे उसका रिजय यह होता है सारी मक्हियां एकी प्रकार का सबब लेकर के नहीं आती कभी से किसी कोई मक्हिय से अगर दूसित आ गया दूसित इंसक्टर आ गया इसे जो दूसित नेक्टर आया तो जो नेक्टर दूसित होगा तो ये मक्षियों का इसला होता है उसको मिलकर के मक्षी से ये नहीं बोला जाएगा कि ये नेक्टर को अबस कर दीजी इस नेक्टर को नहीं चाहिए उस मक्षी कोई मार दिया जाएगा इसमें कोई कम्प्रोमाइज नहीं किया जाता कोई भी कंप्रोमाईज किसी प्रकार से नहीं किया जाता अब यहां तक पहुंशिने के लिए उसे छेड़ा साथ प्रकार की मक्खियों से संपर करना पड़ता है वर्कर को लेकर के आएंगी अपने सहाई लेवन को देंगी दिखाएंगी तो सलब देंगी वो उसको चेक करेगा फिर उसके आगे बढ़ाएगा फिर उसको चेक करेगा फिर उसको आगे बढ़ाएगा अगर वो पूरी तरह से क्वीन को खाने लायक है तो क्वीन के पास तक पहुंचाया जाएगा अगर Queen को खाने लायक नहीं है तो किसी एक चैंबर में ले जाकर उसको fix कर दिये जाए लेकिन ध्यान दाए कि मगर हनी जो होती है एसा क्डो सालों तक आप रखे रहे हैं कभी खराब नहीं होती उसका रिजिए क्या है उसका रीजिन यह है कि इसके जो भी नेक्टर आ रहे हैं वो सारे के सारे नेक्टर जो होते हैं, 100% प्योर होते हैं इन प्रॉटी नामकिस में कोई भी चीज नहीं होती और सबसे ज़्यादा विसक्यश है, आइडियाल लिक्विड के रूप में माना गिया है अंडे जा जा करके ये अपने एग में अंडो को ले जा करके जो गॉट सेल के बारा अंडो को ले जा करके धीरे धीरे एक एक चैंबर में फिक्स किया जाता है उसमें धीरे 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 जो है उसका डिवलप्मेंट होता है और वहां से नहीं नहीं जो है मक्यां तयार ह इस तरह से आपने देखा कि हनी वी एक वर्क के जो है इस तरह से हनी तयार करने के लिए एक प्योर नेक्टर की आशकता होती है सुद्र नेक्टर की आशकता होती है असुद्र नेक्टर को कभी भी इसके अंदर फ्रवेस नहीं कुंद के अंदर प्रवेस नहीं कराया जाएग जो स्रमिक है तो मैंने बताया कि इनकी लंबाई जो होती है फाइट से टेन मिलिमीटर लॉंग होती है और इनके पंक और मुखान बहुत ही मजबूत होती है और साथ ही साथ इसमें डंक भी होता है तो अगर आप मतमक्ठी को चेड़ते हैं या वरकर सारी की सारी छोड़ करके रागती है वहाँ बर रहा जाता है तो से काम रहा जाता है ये गाल्ड मक्ठीया रहा जाती है जिनके पास डंक दिए होता है और ये प्वूइन को प्रडेशन करती हैं ये अपने छत्य को नहीं श पूरेगी जब अनदर क्वीन का जड़े जो है फॉर्मेशन हो जाएगा जो अंडे दे रही है इन में से जैसे मैंने कहा कि यह 2000 अंडे पॉइंटे दे रही है उसे सब डॉन हो गए बकिया के वरकर हो गए उसे से हो सकता है जो एक क्वीन भी निकल जाए नए निकली तो अग मखियों को अलग कर दिया जाता है और इसी साथ इतनी मखिया आप लोगों देखा होगा ऑगा की आसानी से पुर करके चली जाती है किसी जगह अपना कोंब लगा लगा लेती हैं और एक कॉम में सिर्फ एक ही क्वीन रह सकती है दो क्वीन नहीं रह सकती जब की तभीं तब जाका दुसरा छॉता बना लेती हैं इस तरह से चॉते का दियुटि रहती है वाई ये फ्रेंड इस तरह से डांस करती है इस तरह से ऐसे ऐसे इस तरह से घुमती रहती है कुछ इस तरह से डांस करती है इस तरह से डांस करती है अब इनके डांस के बेस का क्या होता है इनके डांस का बेस होता है इनके आगे आने वाली नक्षियां जो हाँ उन सारी वरकर्स को इंडिकेट कर कि अपने को क्रियेट करके इंडिकेट कर देती है कि वहां से इतरी दूरी से अगर हम नेक्टर को ले आए तो सही और सुद्ध नेक्टर हमको मिल जाता है तो माई डियो फ्रेंड्स इस तरह से आपने देखा कि वह समसे हाल वर्क अगर कोई कर रहा है तो वर्कर कर रही है उससे ज़्यादा जब ड्रॉन का काम से फर्टिलाइजिसन का है उसके बाद क्लीन का काम होता है और मैंने यह भी बताया कि यह प्लीन जो होती है यह जब इन पुरोग 5-6000 इंसेक्ट को वरकर को ले करके और कुईन को ले करके और कुछ ड्राम को ले करके जाती है और यह ड्राम का काम होता है उसी कुईन को फैटाइल करना मैंने बताया आपको कि 3 years में one time fertile होगी एक बार 3 साल में एक बार fertile होगी और जब 3 साल में एक बार fertile हो रही है तो इस एक बार के fertile होने से एक बार के निस्चेशित होने से यह अपना असानी पूरवक जो है 2000 अंडे पाइडे के रिशियो से देती चली जाती इस प्रकाश नहीं नहींद को मंते हैं चले हैं आज गॉर्णमेंट लिकां किया है हम पोई केज दे देता है घड़ा जहाए एक कटगरा जैसा केज बना देता आ किस रेली में मक्षियों को देता है । और आपकाया कहते 10% सुगर का solution बना गर के भीकर में रख देते हैं और वहां से मख़ियां कुम उसी कोम से-पने a एक case को बना जया है नियां दीजिएगा यहाँ पर आपने a case को इस तरह से बना दिया है यह case आपने बना दिया यहां से यहाँ पर आपने इस्टिप को लगाया है और यहाँ पर आपने जार लिया इस तरह से आपने एक जार लिया यहाँ पर जो सुगर सलूसन आपने किया है एक 10% सुगर सलूसन है और यहाँ पर यह कॉम है क्या यह कॉम है अब यह जो कॉम है इसी कोंबे में मत्मक्या यहां पूरी तरह से हैं अब यहां से आएंगी और यहां से लेती हैं रस को लेती हैं और यहां पर जो रस इसको मिल रहा है जो यहां पर जो है 10% का सुकर सलुशन इसको मिला फिल लेकर क्या पहुंसती है फिर यहां से आती है और इस तरह से यहां प एक तो फार्मर को हनी मिलती है दूसरा जो है फार्मर को wax मिलता है क्या मिलता है wax wax भावता है mone आपने बेखा हनी और मोम दोनों ही बहुती important है यह दोनों मिल जाते हैं तो इस तरह से यह एक लावदाया कीट के रूप में आता है और इसके छत्ता हो और भाने बताया कि इनके चरते जो होते हैं, बड़े भी होते हैं, चोटे भी होते हैं, और इनकी कई परजातियां होती हैं, कुछ ऐसी परजातियां होती हैं, कुछ ऐसी परजातियां होती हैं, जो बड़ी होती हैं, तो बड़ी परजातियों से बागी ये फ्रेंड्स ये ज्यादा जो है, न को मैं create करके upload कर दे रहा हूं किरका जीवन चकांडों से चलता है फिर से जो है नए मक्यों को prepare कर देते हैं और इसके बाद रेस्थम का कीट है रेस्थम के कीट को मैंने आपको बताता सिल्क वर्म जिसको कहा गया ऑल्म बांबायक समघ बांबायक समघ जो होता है सबकिर बोला गया इसको यह होते हैं साथूत की पत्मों को खाते है और पर देशनिक अदर बंद हो जाएंगा तो किसान क्या करता उसको को कून को तो लेता है उसको कुन को तोड़ करके पाले बॉयल करेगा बॉयल करने के बाद उनके इंसेक्स जो है उसके अंदर मर जाते हैं कुछ को छोड़ दिया जाता है जो नए कुछ को काट करके वहाँ निकाल लिया जाता है उससे नए जो है सिल्क वर्म तायार किया जाते हैं उल्वाइल के बांने के वाइल करूं के बांद मार एका die तो तो निकाल लॉड करके अटेरान की के इस को रिच्रिकर ऑंसोर स्टेज को खाना का लोह में किरत आत्येकिता लख केट एक इसका कीड होता है जसे लख परपार निहां या बनता है उसी कह सब करने के काम में आता वहां पर यह बिटके के लूप में लाग को परिपेर तबार्ट निकालते रहाते हैं और जो फार्मर होते हैं उस लाग को निकाल लेते हैं और इंसेक्ट को बाहर छोड़ देते हैं फिर जे लाग को बनाएगा और लाग को निकाल लेते हैं फिर उसे हीट करके एक नया इस्ट्रक्टर दे दिया जाता है suppose कर यह इस इस्ट्रक्टर बना दिया गया यह चापोर इस्ट्रक्टर बना दिया गया तो जहां पर सील करना होता है वहाँ पर उसको लगा करके सील लगा दी जाती है तो यह दूसरे से चीपक जाते है यह हमारे लिए बेनिफिटिकल है ऐसे इंसेक्स हमारे लिए बेनिफिटिकल है, लाग कीट हमारे लिए बेनिफिटिकल है काग्नियल कीट के विशे मैंने आपको बताया भी आपको कि काग्नियल कीट एक ऐसा कीट होता माई डिया फ्रेंड्स जिससे हमने देखा कि नेल पॉलिस वगरा है इससे भी प्रापन नेल पालिस को प्राप्त कर लेते हैं या महावर के कलर को प्राप्त कर लेते हैं तो कलर भी आसानी पूरवक हमको इसके दरा मिल जाता है My dear friends, इस तरह से आपने देखा कि मैंने यह सारे कीटों के विशेन आपको आज बताया तो मैं अलिमुद्दीन से कौधरी अपने कौधरी कोचिंग क्लासस के माध्याम से और अपने YouTube चैनल अलिमुद्दीन से कौधरी के माध्याम से मैंने आज आपको जो है और सिर्फ एकोनोमिक इंपोइटेंस आप इंसेक्ट्स जिसमें आपको मैंने अर लाघ कीट के मैंने आपको बताया तो इस तरह से आजका टापिक मैं यहीं पर समाप्त करता हूँ और अब जो है ये कीटों को आप लोग पूरी तरह से ध्यान में रखिएगा पहसते रहिएगा और हमारा अगला अगला टापिक जो है नेक्स दे के लिए प्रिपेर होगा माइडिया फ्रेंड्स इस तरह से आपने देखा कि मैंने आज आपको अपने अली मुद्दीन से कादरी कोचिंग चैनल के वाध्यम से यूटूब चैनल के वाध्यम से हमने आपको किया मैं आपसे एक वार फिर रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ जिन लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो सबसे पहले हों मेरा चैनल सब्सक्राइब करें अगर हो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं तो इससे ज़्यादा स-ज़्यादा मैंने कहा है कि मैरा अभी तिस्टिब्यूट होगा My dear friends इसी के साथ मैं आज का टापिक हैं पर समाब करता हूँ नेक्स्ट आपिक हमारा नेक्स्ट टेलों में, तब तक के लिए, थैंक यू.